रेड चल रही है बीच चुनाव में इसको लेकर सवाल उठाया जा रहा है टाइमिंग को लेकर।
देखिए ईडी का रेट से देखिए ईडी का रेट कोई पॉलिटिकल लीडर का घर में नहीं हो रहा है। ये ईडी का रेट सीधा वही लोगों का ऊपर हो रहा है जो घुसपैठियों को झारखंड लाके फॉल्स डॉक्यूमेंट्स बना के घुसपैठियों को भारतीय करवाने का साजिश रखते हैं। तो आज का ये रेट से ये प्रूव हो गया है कि झारखंड में ऐसा एक गिरोह काम करता है जो लोग घुसपैठियों को यहाँ लाते हैं और पूरे सरकारी दस्तावेज बना के उनको इंडियन सिटीजन बना देते हैं। आज का जो रेड है, हेमंत सोरेन जी ने भी खुद बोले थे कि घुसपैठियों का हटाने का जिम्मेदारी सेंट्रल गवर्नमेंट का है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट आज कार्रवाई कर रहा है, अगर घुसपैठियों को जो लोग रक्षणावेक्षण देता है, भारतीय नागरिक करते हैं, उनका घर में अगर छापा पड़ा है तो उनको तो सब लोग मिलके welcome करना चाहिए।
बन्ना गुप्ता का एक बयान आया है कि अगर कोई कट्टर हिंदू जो है अगर किसी मुसलमान के घर घुसने की कोशिश करेगा तो बन्ना गुप्ता जो है दीवार बनकर खड़े हो जाएंगे। कैसे देखते हैं?
देखिए, बन्ना गुप्ता जी ने जो बात बोले हैं, सेकेंड लाइन उन्होंने नहीं बोला कि अगर कट्टर मुसलमान हिंदू का घर में आएगा तो बन्ना गुप्ता दीवार बन के खड़ा रहेगा, वो बात तो उन्होंने नहीं बोला। तो सुनाए आयोग आयोग को बन्ना गुप्ता का खिलाफ व्यवस्था लेना चाहिए। क्या कट्टर हिंदू में हिंदू में ही है? कट्टर हिंदू मुसलमान का घर में आएगा, लेकिन कट्टर मुसलमान क्या हिंदू का घर में नहीं आएगा? आज बन्ना गुप्ता का जो बयान है, इसका बाद बन्ना गुप्ता को अरेस्ट करना चाहिए।